सब्सक्रीज में आपका दोस्त नाधरमीर और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब का चनल नादर मीर ओफिशल दोस्तों आपको तो पता है कि हम हर जुमा को अपने विलेज आते हैं हम अपने गाउं आते हैं और माशाला से और फिर हफ्ते के बाद हम अपने गाउं आएं अपने फसलें देखनें अपने जमीने घुमनें और हमारे साथ मौजुद हैं हमारे अबू जान और मासाथ तारिक हुसेन दुबई वाले माशाला से तो अभी हम अपने जमीन की विजट करेंगे और आपको दिखाएंगे तादातरीन सुरह त्याल के यहां पे जमीन आप देख सकते हैं यह हमारी फसल है यह चावल की फसल और यह मामो अली मुराद की जमीन उसका भी मैंने आपको परचली बार विजट करवाया था और माशाला से यह देखें हमारी जमीन माशाला से फसल बहतरिन हुआ है इस मरतबा जबरदस अल्ला पाक बरकत अता फरमाए इसमें और फसल की कटाई अभी तक नहीं हुई है फसल की कटाई इंशाला ताला दो तीन दिन में हो जाएगा माशाला से फसल बहतरिन और हमारा गाउं है बच्चो मोगेरी हमारे गाउं के ये सुबह का नजारा मैं आपको दिखा रहा हूँ इस वक्त सुबह के नो बज़ रहे है माशाला से आप नो बज़े में उपर ये सूरज की तपश देख सकते हैं मोसम में अभी तक इजाफा नहीं आया है नमबर का मैंना है लेकिन सर्दियां वो नहीं आई है इस मर्तबा पता नहीं क्यों इस मर्तबा गर्मी गर्मी है माशाला से ये जमीन वो वहां से जो पेड़ दिख रहे हैं वहां से लेकर यहां तक हमारी पूरी जमीन है माशालासे चावल में जोlier बज़न भारी ता इसलिए वो इदर सडक में गिर रहे थे तबी हमारे किसान ने इसको इदर लेटा दिया है यह पूरे पूरे जो भी हैं इनको उद्दर से लेटा दिया है क्योंके यह सडक है सडक पर गिर रहे थे तो रास्ता बंद हो रहा था क्योंकि पुछली मर्त बाइब हमने जो वीडियो बनाया था आपको दिखाय था कि वहाँ पर रास्ता बंद है तो रास्ता बनाने के लिए उन्होंने ये पूरा चावल का जो भी है इसको सेट अप को उधर लेटा दिया है तो आईए हम आपको अपने चावल की फसल को अपने केमेरा के फोकस में आपको दिखा रहे हैं कि आप खुद एक एक दाने देखकर बताएं कि आपको हमारा ये फसल कैसे लगा उमिन करता हूं कि आपको ये हमारा फसल पसंद आया होगा माशाला से अल्ला पाक हमारी रोजी रिजिक में वरकत अता फर्माए आप दोस्तों भाईों हमारे हमें दौा में याद किया करें और माशाला गाउं में यहां पर सुबह के टेम तो खुबसरत नजार होता है जबरदस सुकून मिलता है दिल को याकिन मानें यहां पर दर्खत देख सकते हैं दर्खतों के अक्वी जन की वज़दा से हमें सुकून मैसूस होता है वो जो फिलिंग होती है वो जबरदस होती है सुबह की टेम तो इसलिए आज हम सुबह सबेरे आए हैं यहां पर यह सड़क को छोड़ा छोटा है इसलिए एत्यात से जाना पड़ेगा तो सुबह माशाला सुबह का जो यहां पर होता है मॉमेंट वो जबरदस होता है अच्छी फिलिंग होती है इस वक्त हम अपने जमीन के उपर वाले हिसे पर मौजूद है और माशाला से यह खुपसरत व्यूउ आप देख लेए काफी जबरदस्ट व्यूज है उपर वाले हिसे की और माशाला से जबरदस्ट किसम की है हमारे खुपसरत फसल दोatti यह वो रास्ता है जहां से पहले हमने आपको बताया कि ये रास्ता बंद है ये वो रास्ता है जो कि बंद है और सामने जो हमारे अंकल हिजायत इला मुगेरी की जमीन है आईए तो मैं आपको उसका भी विजट करवाता हूँ माशाला से ये हमारे अनकल हिदाइतिला मुगेरी की जमीन है ये भी जबर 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 सुखाए अल्लापाक सब की रोजी रिज, रिज, की बरकत तता फरमाए सारे मैनेज़ करती है सब का अस्रा ही इसी फसल पे होता है ये मामो मीरेसन जमीन करता है ये गाओं के वडेरे की जमीने उनका किसान है मामामीर असन तो मामामीर असन हमारे भी किसाने उनके भी माशाला से बड़े मैनत ही है अलापाक उनकी मैनत कबूल फरमाए ये देखें ये चावल की फसल जो के गिर चुका है नीचे वजन की वज़े से एक वजन और दूसरी जो के हवाई की वज़े से ये नीचे गर गया है तो दोस्तों मैं उमेद करता हूँ कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को करें लाइक और हमारी यूट्यूब चिनल को करें एक खुबसरत सा फूल दिखाई दे रहा है जिस पर बटरफ्लाइ बेठा हुआ है तो हमने सोचा के क्यों न हम इसकी भी फोकस में वीडियो बनाए माशाला से आप देख सकते हैं कि ये खुबसरत बटरफ्लाइ जो के फूल के उपर बेठा हुआ है और ये हैं गाओं में घर की रोनकें बैसें माशाला से बहुत सारे बेंसें और इस वक्त हम आए हैं दरगा सेद हुसेंशा बुखारी पे और ये हमारे फुकरा संगत हैं माशाला से ये हैं गादी नशीन फकीर हुसें और ये हैं उनकी संगत माशाला से अभी हम जयारत करेंगे अंदर जा रहे हैं मजार पे और यहां पे हम चपल उतारेंगे और माशाला से यह आप देख सकते हैं खुबसरत नजारा माशाला से अभी हम जा रहे हैं पहले तो यहां पे अलम पाथ की जारत करेंगे यह हमारे वालो साब यहाली मदाद बाबा बिसमिल्ला ये अब्दू जान ये माशारा से गाजी अबास का पर्चम अल्लाहुमा सल्यला मुहम्मद वाले मुहम्मद वाजल फरज और यहां पर ये प्यारा सा मौर भी है जबर्दस्त बिसमिल्ला ये अल्लाहुमा सल्यला मुहम्मद वाले मुहम्मद माशाला से ये हैं हुसेन शाब बुकारी जलाली ये आप देख सकते हैं सक्यों के सक्य हैं माशाला से यहां पे टैल्स मारबल का ये सिस्टम है बहुत खुब सुरत है जिसमें 12 अम चौदा मसूम और उसके बाद अल्लापक मुहम्मद वाले में के नाम लिखे हुए हैं ये अबु जान यहां पे दौा मंग रहे हैं यह आप खुबसरत नजारा देखें माशाला से जबर्दस नजारा यह जो अमर लगा हुआ है यहां पर जुम्हे के दिन बड़े तदाद में अकीदत मन्द यहां पर आते हैं हादरी लगाते हैं माशाला यह शहीद हुसेंशा बुखारी की मजार है लोग अक्सर करके यहां पर जयारत करने को आते हैं और इनका मेला भी लगता है दो जी मैंने आपको अपनी फसलों का यह फिजट करवाया क्मेंद करता हूँ कि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा और अगर मेरा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को करें लाइक और मेरे यूट्यूब चिनल नादर भी व्लोग को करें सबिस्क्राइब इंशाला हम आपको और बहुत सारी वीडियो दिखाते रहें के ऐसे बहुत इंट्रेस्टिन वीडियो अभी हम जा रहे हैं लारकाना वापस अपने धर अभी हम रास्ते में हैं तो मैं तो चाके क्यों ना रास्ते में विलोग बनाएं और आपको इस रास्ते वाली पॉंट्स सब को दिखाएं सार्फ के रोड की तो इस वक्त करें लारकाना वापस है लारकान वापस ओड में अलशार आपको इस वक्त हरुचंटिंग ने। का ला रास्तम अभी पॉट्छयं और लारखकान शिखेंगे और वार्शय का पॉद्न कि पर आपके रोपकृ और मेरे कि ते इप इसकोल को दारे i8 भायर्मस्र अभाइ एक ञाहा है आप पर धी ने टाली मासलिक्तु स्कूल को श्कूल को आप गयर में जाते हैं यह आậ vehicle दार्ञ पर जॉसर ali stric like this झाल झाल